जै श्री राम अयोध्या में श्री राम मंदर में राम लला की प्राण प्रतिष्था हो रही है सब तरफ खुशी का वाता वरण है घी के दिये जलाए जा रहे हैं क्योंकि इतने संगहर्षों के बाद यह दिन आया है राम मंदर में तो प्राण प्रतिष्था हो ही रही है पर उसके साथ ही हमें अपने चित्त और चरित्र में राम जी को प्रतिष्थत करना है क्योंकि राम जी का चरित्र संगहर्षों, संकल्पों और त्यागों के बल पर ही पूजा जाता है पर क्या उनके संगर्शों को लेकर हमारे मन में प्रेशना आये हैं? नहीं न? तो आज मैं आप सभी के सामने जो कवीता प्रिस्तुत करने जा रहा हूं वो अपने में यही प्रेशना रखती है तो आये कवीता को ध्यान से सुनते हुए प्रेशनों की गहराईयों तक पहुशने का प्रयास करते हैं तो यह कवीता इस प्रकार है सहली साली यातना पर करतब विसर वो परी रखा त्याग शील संकल्प को जिस तरह जीवित रखा बोलो कहां तक टिक सकेंगे यदि रामसा संघर्ष हो कलमकुट जिस पर साजना था अब उसे सब कुछ त्याग ना था निर्णायों के द्वन्व में एक बाल पन का सामना था वचन भी था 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 मना आदेश भी था मानना वचन भी था था मना आदेश भी था मानना तब इस तरह सोचो स्वैम को धर्म पर तुम रख सकोगे बोलो कहां तक टिक सकोगे यदि रामसा संघर्ष हो प्रजा तो बस राम की थी दुनिया उसे जप रही थी वचन ही तो था तोड़ देता धर्म ही तो था छोड़ देता पर पील ही आँ क्या सीख लेंगी राम को चिंता यही थी हो चिं रहा एक शन में सब कुछ सोचो एक शन क्या करोगे बोलो कहां तक टिक सकोगे यदि रामसा संघर्ष हो कि वटन जाने क्या किया था सभागी जो उसको मिला था रामसे ही ता रहने को रामसे ही लड़ गया था कुल वंश उसके तर रहे थे सब राम अरपन कर रहे थे सब कुछ हो बिखरा हुआ तुम सहज कब तक रह सकोगे बोलो कहां तक टिक सकोगे यदि रामसा संघर्ष हो यदि रामसा संघर्ष हो है याद वो घटना तुमें है याद वो घटना तुमें जब रामसे वनवास में सिया थी हरली गई था कौन है उनके साथ में जब कुटी सूनी पड़ी थी दो भाई और विप्दा बड़ी थी बोलो ऐसे मोड पर तुम धेर खब तक , रह सकोगे यदि रामसा संघर्ष हो है यदि रामसा संघर्ष हो वह तो समें भगवान था पर कहां उसमें मान था किरिदार भी ऐसा चुना जिसमें सिर्फ बलीदान था मरियादा के प्रान थे मरियादा के प्रान थे रगवंश के अभिमान थे श्री राम के अध्याय से श्री राम के अध्याय से एक पृष्ठा हासिल कर सकोगे बोलो कहां तक टिक सकोगे यदि रामसा संघर्ष हो यदि रामसा संघर्ष हो विठा इतनी ही नहीं है कथा इतनी ही नहीं है कुछ शब्द उनको पूर्ण कर दे राम वो गाथा नहीं है जब तपे संघर्ष में तब हुए उतकर्ष में जब तपे संघर्श में तब हुए उतकर्श में क्या हम भी ऐसी पॹरो ना पीडियों की बन सकेंगे बोलो कहां तक तक सकोगे दिराम सा संघर्श Olympics इस तरह हमें मर्यादा पुरुषोतन शिर्यलाम जी की तरह मर्यादित बरना चाहिए धन्यवाद